हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा प्राकृतिक नुस्खा बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने हाथ पैरों को गोरा बना सकते हैं। दोस्तों, आज के समय में हर व्यक्ति अपने हाथ पैरों व चेहरे को गोरा बनाना चाहता है, जो कि बहुत ही आकर्षक लगते हैं। यदि आपके हाथ पैर गोरे नहीं हैं तो लोग आपका मजाक उड़ाते हैं। साथ ही आप अपने हाथ पैरों को गोरा करने के लिए महंगे ब्यूटी प्रोडक्ट व क्रीम का उपयोग करते हैं, जो आपके हाथ पैरों को गोरा करने के बजाय काला करने का काम करते हैं। सच माने तो इस व्यस्त दिनचर्या में हमारे पास इतना टाइम नहीं रहता कि हम इन घरेलू नुस्खे का इस्तेमाल कर सकें। तो आज के वीडियो में आपको एक ऐसा प्राकृतिक नुस्खा बताऊंगा जिसकी मदद से मात्र कुछ देर के अंदर आप अपने हाथ और पैरों को गोरा व चमकदार बना सकते हैं। साथ ही इस नुस्खे का कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। लेकिन यदि आप ब्यूटी प्रोडक्ट का उपयोग करते हैं बाहरी बाजारी, तो ये आपके नुकसानदायक होते हैं आपके शरीर के लिए। परंतु यदि आप घरेलू ब्यूटी प्रोडक्ट का उपयोग करते हैं अपने हाथ पैरों को गोरा बनाने के लिए, तो वो साइड इफेक्ट का काम नहीं करते हैं। तो आज के वीडियो में आपको एक ऐसा ही प्राकृतिक नुस्खा बताऊंगा जिसकी मदद से आप केवल हाथ पैरों को गोरा बना सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको एक खाली कटोरी की आवश्यकता होगी और इस कटोरी में हम फेयर एंड लवली क्रीम का उपयोग करेंगे। दोस्तों, आप कोई अदर क्रीम का भी उपयोग कर सकते हैं। Fair and lovely multi vitamin cream है जो आपके हाथ पैरों को गोरा बनाने में मदद करती है, साथ ही आपको त्वचा संबंधी बीमारियों से भी बचाती है। यदि आपके हाथ पैरों में मैल जमा है, गंदगी जमा है, तो फेयर एंड लवली क्रीम आपकी गंदगी को दूर करती है और आपके हाथ और पैरों को गोरा बनाने में मदद करती है। तो इसमें हम क्या करेंगे दोस्तों, एक चम्मच के बराबर इसमें हम फेयर लवली क्रीम को ऐड कर लेंगे। इस प्रकार आपको दिखाई देगा, मैंने एक चम्मच के बराबर फेयर एंड लवली क्रीम को ऐड कर लिया है। अब इसमें जो अगली चीज़ दोस्तों हम ऐड करेंगे वो है शैम्पू। दोस्तों, शैम्पू बहुत ही उपयोगी चीज़ है आपके हाथ और पैरों को गोरा बनाने के लिए, क्योंकि शैम्पू आपके हाथ पैरों में जमी हुई गंदगी को दूर करता है, जिससे आपके हाथ और पैर साफ और सुथरे होते हैं। साथ ही आपके हाथ पैरों को शैम्पू गोरा बनाने में मदद करता है। यह आपकी ब्लीचिंग प्रॉपर्टी का काम करता है शैम्पू। साथ ही आपके त्वचा संबंधी बीमारियों से लड़ने में भी मदद करता है शैम्पू। शैम्पू में कुछ ऐसे केमिकल पाए जाते हैं जो आपके हाथ पैरों को गोरा बनाने में मदद करते हैं। तो इस शैम्पू को हम कैंची की मदद से काट लेंगे और इसमें हम पूरे शैम्पू को ऐड कर देंगे इस प्रकार, और इन सभी चीज़ों को आपस में अच्छे तरीके से मिला लेना है, जिससे क्रीम और शैम्पू आपस में अच्छी तरीके से मिल जाएं। अब इसमें जो अगली चीज़ दोस्तों हम ऐड करेंगे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपके हाथ पैरों को गोरा बनाने में मदद करेगी। तो दोस्तों, जब मैंने शैम्पू और फेयर लवली क्रीम को ऐड किया है, आपस में मिलाया, तो कुछ इस प्रकार का ये क्रीम बनकर नुस्खा बनकर तैयार हो गया है। अब दोस्तों इसमें जो अगली चीज़ हमको ऐड करनी है दोस्तों वो है नींबू। नींबू में विटामिन सी पाया जाता है, साइट्रिक एसिड पाया जाता है जो और इसमें और इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टी भी पाई जाती है। नींबू के अम्ल में इतनी शक्ति होती है कि दोस्तों यह आपके हाथ पैर में जमी हुई मैल को व गंदगी को उखाड़ फेंकता है और आपकी हाथ और पैर को सुंदर बनाने में मदद करता है। दोस्तों नींबू का उपयोग हम त्वचा संबंधी अन्य समस्याओं से लड़ने में भी उपयोग करते हैं। तो मैंने एक नींबू को ऐड कर लिया है, आप देख सकते हैं मैंने नींबू है और इस नींबू को हमें इस नुस्खे में हमको ऐड कर लेना है जिससे ये आपस में अच्छी तरीके से मिल जाए। मैंने एक चम्मच के बराबर नींबू का रस ऐड कर लिया है। अब इन सभी को आपस में अच्छी तरीके से मिला लेना है, नींबू के रस, fair and lovely and shampoo को, और इसे आपस में अच्छी तरीके से मिला लीजिए। दोस्तों हमारा नुस्खा बनकर तैयार हो चुका है। अब इसको अप्लाई कैसे करना है अपने हाथ और पैरों पैरों पर। सबसे पहले नहाने के आधे घंटे पहले आपको इसे अपने हाथ और पैरों पर इस प्रकार अप्लाई करना है और जब इसको आप अप्लाई करेंगे तो दो से पाँच मिनट तक हल्के हाथों से मसाज करिए। जब दो से पाँच मिनट तक आप हल्के हाथों से मसाज कर लें तो इसे सूख जाने दीजिए। जब ये सूख जाए तो आप नहा लीजिएगा। आप देखेंगे नहाने के बाद आपके हाथ पैर धीरे धीरे गोरा होना शुरू हो जाएंगे और आपके हाथ पैरों में जमी हुई गंदगी भी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में।